हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे फ्रेंड्स। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज मैं न्यू वीडियो लेकर के आ गई हूँ आप सभी के लिए और आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप सालों साल जमी गंदगी को एक मिनट में दूर कर सकते हैं। चाहे आपका चेहरे में डार्कनेस आ गया है, आपके पैर में, आपके हाथों में या फिर गले के पिछले हिस्से में, कहीं पे भी ज़्यादा डार्कनेस आ गया है तो आप उसको चुटकी भर में दूर कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको रेमेडी बताऊंगी कि क्या-क्या मैं मिक्स कर रही हूँ और क्या मिला करके मैं लगाने वाली हूँ, जिससे कि सारी समस्याओं का अंत हो जाएगा। चेहरे पर या हाथों में, पैरों में आम तरह की कई समस्याएं होती रहती हैं, जैसे कि black spot, acne, dry skin और झुर्रियाँ आम बात है। इन्हें दूर करने के लिए लोग न जाने कितने ब्यूटी प्रोडक्ट अपने पैसे बर्बाद कर देते हैं इन सभी पर। लेकिन जब बात Skincare Routine की हो तो नींबू, शहद और इनो का जो पैक बनता है फ्रेंड्स, वो आज मैं बनाने वाली हूँ और उसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। उससे आपका स्किन बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, बिल्कुल गोरा हो जाएगा। रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट लाइव आप देखना। और जिन लोगों को भी सालों साल जमी गंदगी को, सालों साल जमी हुए डार्कनेस को यदि ख़त्म करना है तो ये तरीका आप ज़रूर आजमा करके देखना। मैं एक बाउल ले रही हूँ और उसमें मैं लूँगी इनो, पूरा मैं डाल दूँगी, पूरा पैकेट, और उसमें मैं मिलाऊँगी नींबू का रस। और कुछ समय से सोशल मीडिया पर यह खबर वायरल हो रही थी कि नींबू और इनो लगा करके आप चेहरे को गोरा बना सकते हैं, चाहे त्वचा पर जितना भी गंदगी है उसको आप दूर कर सकते हैं। और इससे संबंधित फ़ोटो, मैसेज, वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे थे। और इस वायरल खबर की एक न्यूज़ एजेंसी ने जांच की, जिसमें पाया कि वास्तव में नींबू और इनो को मिला करके लगाने से क्या होता है। और इस बारे में एक डॉक्टर ने भी बताया कि यह एक बहुत सामान्य रिएक्शन है जो एसिड और एल्कलीन का रिएक्शन है। इनो में कार्बोनेट और नींबू में सिट्रिक एसिड होता है। जब यह दोनों मिल जाते हैं तब पेरोक्साइड बन जाता है। और यह एक तरह का ब्लीचिंग एजेंट है जो फ्लोर को साफ़ करने में इस्तेमाल किया जाता है और उसमें भी पेरोक्साइड मौजूद होता है। कौन सी चीज़ कहाँ इस्तेमाल करना है यह आपकी पसंद है। गोरे होने के लिए फ्लोर क्लीनर की हो तो चेहरे पर नहीं लगाया जा सकता है। नींबू और इनो को मिलाकर जो पेस्ट तैयार किया जाता है उसमें मैं हनी भी ऐड करूँगी, क्योंकि ये त्वचा को मॉइस्चराइज़ करेगा, ज़्यादा रूखापन नहीं आने देगा त्वचा में, इसलिए मैं इसमें इनो भी ऐड कर रही हूँ। यदि आप चाहें तो इसमें एलोवेरा जेल भी मिक्स कर सकते हैं, या फिर आपके पास एलोवेरा जेल भी नहीं है, इनो मतलब शहद भी नहीं है, तो आप सिर्फ इनो और लेमन का रस ऐड कर सकते हैं। उसका भी पेस्ट आप यदि लगाएंगे तो आपका चेहरा, आपका त्वचा जहाँ कालापन है वो तुरंत दूर हो जाएगा।
और एक और इंपॉर्टेंट बात फ्रेंड्स कि जिन लोगों का फेस सेंसिटिव होता है वो अपने चेहरे पर ये पेस्ट अप्लाई बिल्कुल भी नहीं करे, वो सिर्फ हाथ पैर पे कर सकते हैं। और किसी किसी का हाथ भी काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है जिसके कारण हाथों में भी जलन होने लगती है, तो आप इसका इस्तेमाल पैरों में कर सकते हैं आसानी से। और मैं ब्रश की हेल्प से मसाज करूँगी अभी पूरे पैर में और अपने हाथों में भी करूँगी। और एक बार मैंने अपने हाथों पे अप्लाई किया था तो मेरा हाथ काफ़ी ज़्यादा जलने लगा था, तो इसीलिए मैंने इस बार ऐड किया है हनी, ताकि मेरा हाथ ना जले, त्वचा ना जले। जलन बहुत ज़्यादा देता है यदि आपको सूट ना करे ये पेस्ट जब आप अपने पैरों में, हाथों पे या फिर कहीं भी अप्लाई करते हैं और जलन देता है, तो आप इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, तुरंत धो लें ठंडे पानी से। अभी मैं ब्रश की हेल्प से कर रही हूँ मसाज, पूरे पैरों में करूँगी और उसके बाद फिर मैं नींबू का जो टुकड़ा उससे भी मसाज करूँगी अपने पूरे पैरों में। मेरा पैर काफ़ी ज़्यादा साफ़ हो जाता है, उससे आपका जो रंगत है वो तुरंत निखर कर के सामने आएगा। और जो लोग अपना सांवलापन दूर करना चाहते हैं तो वो सबसे पहले अपने पैरों पे ही इस पेस्ट को लगा करके देखें कि सूट कर रहा है या नहीं कर रहा। उसके बाद आप अपने हाथों पे अप्लाई करो, उसके बाद देखो कि आपके हाथों में सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि जलन देता है, मैं बता रही हूँ जलन देता है, इस बात को आप ध्यान में रखें। उसके बाद ही इससे मसाज करें आप। और शहद और नींबू का इस्तेमाल पुराने ज़माने से ही चला आ रहा है, जैसे कि स्किन को एक हेल्दी ग्लो प्रदान करता है। और दोनों का इस्तेमाल कई प्रकार से स्किन रिलेटेड समस्या दूर करने के लिए किया जाता रहा है शुरू से ही। और इसका पैक स्मूथ व Glowingskin दिलाता है आपको, जहाँ नींबू एक एंटीऑक्सीडेंट होने के साथ साथ नेचुरल ब्लीच का काम करता है, वहीं शहद स्किन को <coughs> हाइड्रेट करके उसे स्मूथ बनाता है। तो आप लोग रिज़ल्ट देखने के लिए तैयार रहिएगा। अभी मैं मसाज कर रही हूँ दोनों पैरों में नींबू, शहद और इनो। फ्रेंड्स, मेरा ये tric अच्छा लगा हो तो वीडियो को Like करिए, कमेंट करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाला वीडियो सबसे पहले आप सभी तक पहुँचे। मैं पैरों के कोने-कोने में इससे अच्छे से मसाज कर रही हूँ।
ताकि सारा डेड स्किन ख़त्म हो जाए और रंगत निखर के आए। और मैंने ऐसे बहुत सारे Home remedy आप लोगों के साथ शेयर की हैं। विंटर सीज़न में, समर सीज़न में क्या इस्तेमाल करें कि आपकी त्वचा का रंगत साफ़ हो और आप अपने स्किन का केयर कैसे करें। Home remedy बहुत सारे ऐसे ट्रिक्स मैंने शेयर किए आप सभी के साथ और ये ऐसा ही एक tric है जिससे कि आपका रंगत बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाएगा। मसाज करना है कम से कम दस मिनट तक और दस मिनट तक अच्छे से मसाज करना है। दस से पंद्रह मिनट आप जब तक अच्छे से मसाज नहीं करोगे आपका रंगत कैसे अच्छे से निखर के आएगा। कोई भी मौसम हो, ठंडा, गर्मी, बरसात, कोई भी मौसम हो, आप अपनी त्वचा का ख्याल हमेशा रखें। जैसे कि मैं ठंड में भी रखती हूँ, गर्मी में भी रखती हूँ। और गर्मी में क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा एक तो धूप रहता है, गर्मी रहता है, पसीना निकलेगा, धूल मिट्टी सारा चिपक जाएगा, खुजली भी होगा आपके पैरों में और एड़ियाँ भी फटेंगी और त्वचा बिल्कुल रूखी और बेजान हो जाएगी। तो इसीलिए हमें त्वचा का ख्याल रखना ज़रूरी है। और जब हम अपनी त्वचा का ख्याल नहीं रखते तो वही हो जाता है, बिल्कुल कालापन हो जाता है, दाग धब्बे हो जाते हैं, खुजलियाँ उत्पन्न हो जाती हैं बहुत ही ज़्यादा। इसलिए हमें समय समय पर इनका केयर करना बहुत ही ज़रूरी है। और कितना आप बाहर का प्रोडक्ट इस्तेमाल करेंगे, इसलिए घर पे जो मिल जाए आपको आप उसी से केयर कर सकते हैं अपनी त्वचा का, हाथ पैर को गोरा बना सकते हैं। बस आपको ये सब चीज़ घर में आपको मिल जाएगा, घर के बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, पार्लर में पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। Pedicure करवाने में कितना खर्च करने जाएंगे आप, आप कुछ ही रेमेडी आप घर पे बना सकते हैं और आप इसका इस्तेमाल करके अपने पैरों का रंगत साफ़ कर सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा इजी है, Effective है त्वचा के लिए। और मेरी गोरी कोमल पैरों का राज आप देख सकते हो मैं क्या-क्या इस्तेमाल करती हूँ। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो पूछते हैं आप क्या लगाते हो, तो आप देख लो कि मैं क्या लगाती हूँ, कैसे केयर करती हूँ अपने पैरों की, अपने हाथों की, जिससे मुलायम रहते हैं और गोरे दिखते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट। जब आप ये इस्तेमाल करोगे ना और जब आप हमेशा केयर करोगे अपने हाथों की, पैरों की, तो आप त्वचा से भी ज़्यादा <laughs> अपने पैरों को कोमल बना सकते हैं। और जिन लोगों के पैर कोमल हो ना, एकदम साफ़ सुथरे बिल्कुल, उन लोगों को कई सारी बीमारियां भी नहीं होती, वो बीमारियों से भी दूर रहते हैं।
ऐसा मैंने कहीं पढ़ा था, पैरों को साफ सुथरा रखना चाहिए। सारी बीमारियों का जड़ यहीं से शायद प्रारंभ होता है। जिन लोगों के पैर साफ सुथरे रहते हैं ना और सही रहते हैं, उनको बीमारियां भी नहीं होती है जल्दी। बिल्कुल क्लीन दिख रहा है मेरा पैर। अब मैं वॉश करूँगी अपने पैरों को नॉर्मल वाटर से, ठंडे पानी से भी आप कर सकते हैं। बिल्कुल साफ़ हो गया मेरा पैर, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा साफ़ लग रहा है। लाइव रिज़ल्ट आप लोगों के सामने है। मैंने क्या किया, कैसे मसाज किया और साफ़ भी कर रही हूँ। मैं हमेशा यही रुमाल से धोती हूँ <laughs> क्योंकि ये मतलब स्पेशली रखा हुआ है कि मैं जब भी अपने पैर हाथ को वॉश करती हूँ तो मैं यही रुमाल का इस्तेमाल करती हूँ। <laughs> स्पेशली अलग रखती हूँ। आप सभी ने रिज़ल्ट सामने देखा, आप सभी को सामने दिख रहा होगा मेरा पैर बिल्कुल क्लीन हो चुका है, बिल्कुल क्लीन। ये देखो सामने से। मेरा बताया हुआ tric कैसा लगा फ्रेंड्स? आप इसको इस्तेमाल ज़रूर करें। मैंने अपने पैरों को वॉश कर लिया और मैं स्लीपर पहन ली क्योंकि मैं खाली पैर चलूँगी तो मेरे पैर फिर से गंदे हो जाएंगे। तो स्लीपर पहन के मुझे रहना है, पैरों को बचा के रहना है हमेशा। Thanks for watching my video friends, bye bye, take care. मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।